तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा स्मार्टफोन का kinemaster एप्लीकेशन है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अभी दोस्तों आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे कुछ नंबर्स दिख रहे होंगे, देख सकते हैं। अभी दोस्तों आपको जितना फोटो का जितना नंबर पे आपको दिख रहा होगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फर्स्ट फोटो होगा उसका जो ड्यूरेशन रखना है दोस्तों आपको वन पॉइंट टू सेकंड के लिए आपको रखना होगा। नेक्स्ट फोटो जो है दोस्तों आपको ज़ीरो पॉइंट टू सेकंड के लिए रखना है और थर्ड वाला जो है दोस्तों आपको ज़ीरो पॉइंट फोर सेकंड के लिए। यहाँ पर आपको जितने सारे दोस्तों आपको नंबर्स दिख रहे होंगे उतने ही नंबर्स का दोस्तों आपको यहाँ पे फोटो भी सिलेक्शन करना होगा। तो गाइस सबसे पहले आपको वन पॉइंट टू सेकंड के लिए फोटो सिलेक्शन करना होगा। उसके लिए दोस्तों आपको इस वाले सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको एडिटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके जो default duration of a photo clip इसको गाइस कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे वन पॉइंट टू सेकंड के लिए कर कर देना है। देख सकते हैं ये रहा वन सेकंड, उसके बाद वन पॉइंट वन, उसके बाद वन पॉइंट टू। एग्जैक्टली दोस्तों आपको इतना ही रखना होगा। रख देने के बाद दोस्तों आप यहाँ से ओके कर लीजिएगा। अभी फ्रेंड्स आपको जो राइट साइड में मीडिया का ऑप्शन दिख रहा होगा देख सकते हैं, आपको इस वाले मीडिया का ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को ओपन कीजिएगा और यहाँ से दोस्तों आपका जो फर्स्ट फोटो है उसको गाइस आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फर्स्ट फोटो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी आपको अपनी फर्स्ट फोटो में क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप इसमें क्लिक करते हैं ऊपर में आपको यहाँ पर एक क्रॉपिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा। आपको दोस्तों इस वाले क्रॉपिंग का ऑप्शन पे क्लिक करके इसको गाइस आपको ऑन कर देना होगा। Then आप अपने दोनों हाथों की फिंगर की हेल्प से कुछ इस तरह से दोस्तों आप अपनी फोटो को इस तरह से आप यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा। एडजस्ट आपका दोस्तों अगर पहले से ही है तो ये चीज़ करने का आपको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। ओके कर लेने के बाद फिर से आपको उस वाले फाइल में क्लिक करना होगा। जैसे आप इसमें क्लिक करते हैं ऊपर में आपको यहाँ पर एक क्लिप ग्राफिक्स का एक ऑप्शन दिखेगा। आपको दोस्तों इस वाले क्लिप ग्राफिक्स के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर गाइस सबसे पहले आप गेट मोर में चले जाइएगा। जाने के बाद दोस्तों आपको जो राइट साइड में ऑप्शन सब दिख रहा होगा देख सकते हैं, इसी ऑप्शन को स्क्रॉल करके दोस्तों आप लास्ट में चले जाइएगा, जहां पर दोस्तों आपको ट्रैवल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। Then आपका जो कैम मोशन का ग्राफिक्स है आपको इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेनी होगी। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको पहले ही इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए दोस्तों मेरे यहाँ पर लिस्ट में शो हो रहा है। अब गाइस मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों आपको जो रोटेशन वन दिख रहा होगा आपको इसको सिलेक्ट कर देना होगा। जैसे आप इसमें सिलेक्ट करते हैं कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपका जो फोटो है यहाँ पर इफेक्ट होगा। अभी दोस्तों आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। Then आपको अपने वीडियो में कुछ इस तरह से आपको इस जगह पे आ जाना होगा।
आने के बाद दोस्तों आपने जैसा देखा है कि जो नेक्स्ट फोटो उन्नीस होगा वो दोस्तों आपको जीरो पॉइंट टू सेकंड के लिए करनी होगी। उसके लिए दोस्तों आपको इसी वाले सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। एडिटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों अभी कुछ इस प्रकार से इसको घटा के आपको यहाँ पे जीरो पॉइंट टू सेकंड के लिए कर देना है। देख सकते हैं एग्जैक्टली मैं जिस जगह पर रखा हूँ आप भी दोस्तों कुछ इसी तरह से इसी जगह पर आप रख लीजिएगा। रख लेने के बाद आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी सेम गाइस आपको इसी वाले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को ओपन करना होगा और यहाँ से दोस्तों आपको टोटल उन्नीस फोटो को सिलेक्शन कर लेना होगा। मैं गाइस ये जो फोटो सिलेक्शन का काम यहाँ पे तुरंत से कर लेता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे उन्नीस फोटो को सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इस तरह से आपको इस जगह पे आपको आ जाना होगा, यानी सेकंड फोटो में आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपने वीडियो को थोड़ा जूम कर लीजिएगा, इससे दोस्तों आपको यहाँ पे एडिटिंग करने में आसानी होगी। अभी गाइस आपका जो फोटो है सेकंड वाला उसमें क्लिक करना होगा और यहाँ पर भी दोस्तों आपको क्लिप ग्राफिक्स को ओपन कर लेना है। Then guys आपको सबसे पहले गेट मोर में चले जाना होगा। जाने के बाद दोस्तों आपको जो एनिमेशन दिख रहा होगा देख सकते हैं आपको इसी वाले एनिमेशन में गाइस आपको यहाँ पे इन एनिमेशन दिखेगा। आपको इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेनी है। देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है। अभी गाइस इसको आपको ओपन करना होगा। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर लास्ट तक आप आ जाइएगा। जाने के बाद दोस्तों आपको जो चौवालीस वाला ग्राफिक्स है आपको दोस्तों इसको सिलेक्ट कर देना होगा। इस तरह से दोस्तों आपको जितने सारी फोटो है उन सारे फोटो में दोस्तों आपको जो चौवालीस का ग्राफिक्स है आपको इसको अप्लाई कर देना होगा। मैं गाइस ये जो काम यहाँ पे तुरंत से कर लेता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो चौवालीस वाला ग्राफिक्स है मैंने अपने सारे फोटो में यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। अभी दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको इस जगह पे आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आपको फिर से आपको इस वाले सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और अभी दोस्तों आपको एडिटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके जो default duration of a photo clip इसको गाइस कुछ इस प्रकार से आपको जीरो पॉइंट फोर सेकंड के लिए आपको करना होगा। कुछ इस तरह से आप कर दीजिएगा। कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी फ्रेंड्स आपको इसी वाले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को ओपन करना होगा और यहाँ से दोस्तों अभी आपको चौदह आपको कुछ अलग फोटो का आप यहाँ पर सिलेक्शन कर लीजिएगा। मैं गाइस ये जो फोटो सिलेक्शन का काम यहाँ पे तुरंत से कर लेता हूँ। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जीरो पॉइंट फोर सेकंड वाला जो चौदह फोटो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों आपका जीरो पॉइंट फोर सेकंड वाला जो फर्स्ट फोटो है उसमें दोस्तों आपको चले जाना होगा। जाने के बाद दोस्तों आपको उसमें क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे जो क्लिप ग्राफिक्स का एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको इसमें क्लिक करना होगा। क्लिक कर लेने के बाद आपको इसी वाले इन एनिमेशन को ओपन करना होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको जो जीरो पॉइंट जीरो फाइव वाला जो है आपको दोस्तों इसको सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे आप इसमें सिलेक्ट करते हैं कुछ इस प्रकार से दोस्तों लेफ्ट साइड की साइड से और राइट साइड की ओर आपका जो फोटो है यहाँ पे स्लाइड होगा। अभी दोस्तों आपको नेक्स्ट वाला फोटो में क्लिक करना है। इसमें भी दोस्तों आपको क्लिप ग्राफिक्स को ओपन करके इन एनिमेशन को सिलेक्ट करके जो राइट साइड से लेफ्ट साइड की ओर जा रहा है इसको आपको सिलेक्ट करना है। इस तरह से दोस्तों आपको जितने सारी फोटो है उन सारे फोटो में दोस्तों अभी अल्टा पल्टी करके ये जो ग्राफिक्स है आपको इसको अप्लाई कर देना होगा। मैं गाइस ये जो काम यहाँ पे तुरंत से कर लेता हूँ।
तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपने सारे फोटो में अल्टा पल्टी करके जो ग्राफिक्स है उसको अप्लाई कर दिया हूँ। अभी दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आप अपने वीडियो को कुछ इस तरह से आप यहाँ पे नॉर्मल साइज में ले आइएगा। लाने के बाद दोस्तों आपको इस वाले शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपना फाइल को यहाँ पर गाइस एक बार एक्सपोर्ट कर लेनी है। जब तक दोस्तों फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट होता है तब तक गाइस आप इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, जहाँ पर इस status editing में जितने सारे वीडियो फोटो पी एन जी की जरूरत पड़ेगा हर चीज का मैंने लिंक देके रखा है। आपको एक एक करके हर चीज को आपको डाउनलोड कर लेना होगा। डाउनलोड करके दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले जो ग्रीन स्क्रीन वाला वीडियो है उसको सिलेक्ट करनी होगी। उसके लिए दोस्तों आपको इस वाले लेयर में क्लिक करना होगा। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को आप ओपन कीजिएगा और यहाँ से दोस्तों आपको ग्रीन स्क्रीन वाला जो वीडियो है उसको फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी होगी। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्रीन स्क्रीन वाला वीडियो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। सबसे पहले दोस्तों आपको इस वाले वीडियो का जो ऑडियो है आपको यहाँ म्यूट कर लेनी है। Then आपको इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन में करना होगा। कर लेने के बाद आपको जो ग्रीन स्क्रीन दिख रहा होगा देख सकते हैं आपको इसको रिमूव करना होगा। उसके लिए दोस्तों आपको राइट साइड में यहाँ पर एक क्रोमाकी का ऑप्शन दिख रहा होगा, देख सकते हैं। आपको इस वाले क्रोमाकी के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको गाइस यहाँ पे की कलर जो है ग्रीन सिलेक्शन कर लेना होगा। Then आपको यहाँ से ओके करके आपको इसको इनेबल कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे इनेबल करते हैं जो आपको फोटो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखने लगेंगे। अभी दोस्तों आपको इस वाले शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके फिर से दोस्तों अपना फाइल को यहाँ पर एक बार एक्सपोर्ट कर लेनी है। इस तरह से दोस्तों आपका जो स्टेप वन का काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। स्टेप टू में गाइस आपको पता है क्या करना है। आपको गाइस यहाँ से kinemaster से बाहर आ जाना होगा। आने के बाद इसी वाले न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। Nine by sixteen aspect ratio में सिलेक्शन करके आपने दोस्तों जो फाइल आपने एक्सपोर्ट किया था फर्स्ट में ही उसको दोस्तों आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो वीडियो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी आपको अपने वीडियो में कुछ इस तरह से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले वीडियो में क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको राइट साइड में यहाँ पर एक कलर फिल्टर का एक ऑप्शन दिखेगा। आपको दोस्तों इस वाले कलर फिल्टर का ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको बेसिक कलर में क्लिक करके आप यहाँ पे जो ब्लैक एंड व्हाइट वाला है इसको दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट कर लेनी होगी। देख सकते हैं ये रहा ब्लैक एंड व्हाइट वाला, इसको दोस्तों आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो ऊपर में क्लिप ग्राफिक्स का एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको इसमें क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस सबसे पहले आप गेट मोर में चले जाइएगा। जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो मैं दिखाऊंगा उसको दोस्तों आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको स्टाइलिश में जाना है। Then guys आपको यहाँ पे नीचे में स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे नियॉन फ्रेम दिखेगा। आपको दोस्तों इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेनी है। इंस्टॉल कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसको ओपन करना होगा और ये दोस्तों हार्ट वाला जो है इसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा कुछ इस तरह से। सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ओके कर लेनी है।
अभी दोस्तों आपको इस वाले लेयर में क्लिक करना होगा और मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों आपने स्टेप वन में जो वीडियो एक्सपोर्ट किया था उस वाले वीडियो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट करना है और इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पे सिलेक्शन करके फुल स्क्रीन में कीजिएगा। कर लेने के बाद दोस्तों आपको जो ब्लू स्क्रीन है इसको यहाँ से रिमूव करना है। उसके लिए दोस्तों आपको राइट साइड में यहाँ पर एक क्रोमाकी का ऑप्शन दिख रहा होगा, देख सकते हैं। आपको इस वाले क्रोमाकी के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर जो आपको की कलर दोस्तों आपको ब्लू सिलेक्शन कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या कीजिएगा पता है, यहाँ से ओके करके आपको इसको इनेबल कर देना है और कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इतना इसको आप यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा। एडजस्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इस तरह से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों अभी गाइस आप मेरे वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन से जो नियॉन फ्रेम का वीडियो डाउनलोड किए थे उस वाले वीडियो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट करनी होगी। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो नियॉन फ्रेम का वीडियो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी आपको इस तरह से गाइस पहले आप इसको सीधा कर लीजिएगा। Then guys आपको यहाँ पे जो एरो दिख रहा होगा इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस तरह से गाइस आपको यहाँ पे इतना बड़ा आपको करना होगा। कर लेने के बाद आपको इस साइड में ऑप्शन सब दिख रहा होगा, देख सकते हैं। इसी ऑप्शन के लास्ट में दोस्तों आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखेगा। आपको इस वाले ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे स्क्रीन पे आपको सिलेक्शन कर देना है। Then guys इस वीडियो का जो ऑडियो है दोस्तों आपको यहाँ पे म्यूट कर लेनी होगी। म्यूट कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस आप मेरे वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन से जो ऑडियो डाउनलोड किए थे उस वाले ऑडियो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ऑडियो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों आपको लास्ट बार आपको इस वाले लेयर में क्लिक करना होगा। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों जो यहाँ पे पॉप Music का जो टेक्स्ट का पी एन जी है दोस्तों उसको आपको यहाँ पर अभी सिलेक्ट करनी होगी। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पॉप Music का टेक्स्ट का पी एन जी है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों कुछ इस तरह से आपको इस जगह पे इसको आपको यहाँ पर रखना होगा और इसका जो ड्यूरेशन है दोस्तों आपको यहाँ पे वीडियो के एंड तक कर देना है। लीजिए दोस्तों आपका जो स्टेटस है यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक बार वीडियो को प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो साथियों इस तरह से आप बहुत ही आसान और इजी स्टेप को फॉलो करके आप कुछ इस प्रकार का स्टेटस आप बना सकते हो। अब आपको इस वाले शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको बस अपना फाइल को यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेनी है।